अयोध्या में भगवान राम की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए भक्तों में श्रद्धा के साथ उत्साह नजर आ रहा है। भक्तों की श्रद्धा की स्थिति यह है कि कस्बे के लक्ष्मी नगर निवासी 10 वर्षीय कक्षा सातवीं के छात्र हिमांशु सैनी कड़ाके की सर्दी में स्केटिंग से अयोध्या के लिए रवाना हुए हैं। उनके हौसले की लोगों ने सराहना की है। हिमांशु 8 जनवरी को कोटपुतली से रवाना हुए। इनके पिता अशोक सैनी व भाई पुरुषोत्तम सैनी जरूरी सामान के साथ बाइक से उसके साथ चल रहे हैं। भाई बाइक चलाते हैं और सामने से आने वाले वाहनों पर नजर रखते हैं। पिता विपरीत दिशा में मुंह करके बाइक पर बैठते हैं और हिमांशु पर नजर रखते हैं। भक्तों से उन्हें स्नेह मिल रहा है और आमंत्रण पत्र हिमांशु के पिता अशोक सैनी ने बताया कि उनके साथ चलने के लिए कार की व्यवस्था नहीं होने से बाइक से ही उसके साथ चल रहे हैं। स्केटिंग यात्रा के मार्ग पर रात्रि विश्राम के लिए जगह जगह लोगों के आमंत्रण मिल रहे हैं। वहीं रास्ते में भक्तजन उनका स्वागत कर रहे हैं। हिमांशु ने अपने संदेश में कहा कि जो लोग 22 जनवरी को अयोध्या नहीं पहुंच सकते, वह अपने घर पर पांच दीपक जरूर जलाएं। कोटपूतली से अयोध्या 704 किलोमीटर दूरी है। कोटपूतली से अयोध्या की दूरी के बावजूद हिमांशु के हौसले बुलंद है। हिमांशु स्केटिंग से प्रतिदिन 70 से 80 किलोमीटर की दूरी तय कर रहे हैं। इससे वह 15 जनवरी के आसपास अयोध्या पहुंचेंगे। हिमांशु ने बताया कि उसकी भगवान राम के प्रति गहरी आस्था है। इसी आस्था और प्रेरणा के चलते ही उसने मूर्ति स्थापना पर स्केटिंग से अयोध्या जाने का निर्णय लिया।